हेलो एवरीवन, आज हम देखेंगे कि आपका जो एग्ज़ाम होने वाला है, आज फर्स्ट एग्ज़ाम है, बीकॉम प्रोग्राम ऑनर्स वाले बच्चों ने दिया है। तो जिसने एग्ज़ाम दिया है उसका मैंने रोल नंबर लेके और फिर मैं सोच रहा हूँ कि आपको भी बता दूँ, दो बजे एग्ज़ाम है, कैसे एग्ज़ाम देना है, किन किन सावधानी को बरतना है, इंटरनल एग्ज़ाम जो है वो देखेंगे, बिल्कुल जीरो लेवल से करेंगे। तो सबसे पहले तो आप क्रोम ब्राउज़र ओपन करोगे, बहुत किसी में अलग अलग ब्राउज़र होता है तो मैं कहूँगा क्रोम ब्राउज़र ओपन करने को। अब जाएंगे आप sol की वेबसाइट पे और sol की वेबसाइट पे जैसे ही सर्च करते हैं आप, तो सर्च करने के बाद आपके सामने सबसे पहले ही आ जाता है sol du A C। इस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ऑप्शन आ जाता है और ऑप्शन बिल्कुल फ्रंट पे ही दे रखा है, कहीं नहीं जाना, कह रखा है यहाँ पे क्या बोलता है कि click here to internal assessment, तो internal assessment पे चले जाएंगे। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे sol नंबर पूछा जा रहा है, तो मेरे पास sol नंबर लिखा हुआ है, ऑल्दो ये रहा, मैंने पहले से लिख रखा है। तो आपको हाइफन में sol नंबर लिखना है, अगर हाइफन नहीं डालेंगे तो ओपन नहीं होगा, इस बात का ध्यान रखना है। sol नंबर डाल दिया और इसके साथ साथ बार कोड भी मैंने पहले ही लिखा हुआ है, बार कोड विदाउट हाइफन में डालना है। आंसर देना है, आंसर का मतलब ये क्या है, आपको कोई न्यूमेरिक बोलेगा, जैसे जीरो प्लस सेवन क्या होता है हमारा टोटल सेवन होता है, सेवन ही डाल दिया। लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद आपके पास पेज इस तरीके से खुल जाएगा। लॉगिन के बाद पेज खुल जाएगा, पेज खुलने के बाद यहाँ पे देखिएगा फटाफट से आपके सारे एग्जाम के डेट शीट आ जाएंगे। उससे पहले कुछ इंस्ट्रक्शन है, जो यहाँ पे एक्शन बटन है, इस एक्शन बटन पे वहां पे एक बटन बन के आएगा जब एग्जाम चालू हो जाएगा। तो जैसे ही आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे एग्जाम के ऊपर, आपका पेज ओपन हो जाएगा जहां पे एमसीक्यू क्वेश्चन दिखने लगेगा और उस एमसीक्यू को आप अपने अकॉर्डिंगली अटेम्प्ट कर सकते हो। लेकिन ध्यान क्या रखना है, the exam of MCQ base selected one correct answer of the following option, कोई भी एक करेक्ट आंसर होगा, जिस क्वेश्चन को आप चूज कर लेंगे ना वो ग्रीन टिक में हो जाएगा पहले से ही। आगे कहता है once you submitted answer, your answer is saved automatically and you can change your answer any time during examination. आपने मान लेते हैं कि पहला क्वेश्चन टिक कर लिया, पहला क्वेश्चन टिक करने के बाद उसके बाद हुआ क्या, आप आगे गए तो याद आया कि अरे यार वो तो पिछला क्वेश्चन था, तो आप उसको दोबारा 45 मिनट का टाइम दिया जा रहा है, उस टाइम में आपको दोबारा करना होगा। You can move any question using question navigation then top question, आप क्वेश्चंस को ऊपर नीचे भी कर सकते हो। All save answer show in the green colour, सारे आंसर ग्रीन कलर में हो जाएंगे जिसको आपने सेव कर दिया है। आपको वहां सेव भी करना है, सेव का ऑप्शन आएगा। Your examination will be end automatically. मैं सभी बच्चों को सजेस्ट करूंगा कि भैया 45 मिनट से आप 44 पे सबमिट कर दीजिए टाइम से पहले, तो बेटर रहेगा। अगर आप सबमिट नहीं भी कर पाए तो ये तो कहता है दिल्ली यूनिवर्सिटी तो कहते हैं कि भैया ऑटोमेटिकली सबमिट माना जाएगा, लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा कि आपको करना है। अब दूसरी कई चीजें के सवाल है, सर कितने क्वेश्चन होंगे सर? आपके जो नंबर ऑफ क्वेश्चन है वो 35 क्वेश्चन आए थे अभी मॉर्निंग में, अब आपका कोई नंबर कुछ अलग हो सकता है। दूसरा, आपको ये जो सवाल करने हैं सारे के सारे सवाल आप जो करोगे, चाहे आप जैसे भी करते हो, आप इंटरनेट की मदद लेते हो, मुझे पता है कोई कैमरा वगैरह की रिक्वायरमेंट है नहीं, तो जो भी बच्चे कर रहे हैं तो मैं सजेस्ट करूंगा बुक में से। और फिर इंटरनेट पे कई बार सवालों का आंसर गलत भी निकल जाता है, आप जैसे भी ग्रुप में कर रहे हो सोल्यूशन करें और टाइमली करें। ग्रुप में एक बात का ध्यान रखें कि क्योंकि जब हम ग्रुप में मिल जाते हैं ना तो इधर उधर की बातें होती है, हंसते रहते हैं, इसने ये कर दिया, इसने वो कर दिया, ये। और सबसे मेन बात, सबसे मेन बात मैं बताऊं आपको, तो इस बात का ध्यान रखना है। कई बार बच्चे क्या करते हैं, उसने एंटर कर दिया और यहां से बैक स्पेस पे चले जाएंगे। मान लेते मैं एंटर कर गया और यहां से मैं बैक स्पेस पे चला जाऊंगा। अगर मैं बैक स्पेस पे गया यहां से पीछे से जैसे, तो अभी तो मुझे फिलहाल यहां पे दिख रहा है हमारा पेपर, और एक बार जब पेपर के ड्यूरेशन में बैक स्पेस पे चले जाएंगे तो आपको लॉग इन करने में बहुत प्रॉब्लम आनी है। तो बैक स्पेस पे तो जाना ही नहीं है, इस बात को आपको ध्यान रखना है। तो होपफुली इस वीडियो से थोड़ा कॉन्फिडेंस आएगा कि पेपर कैसे देना, बहुत नॉर्मल पेपर है और आपके पच्चीस पैंतीस क्वेश्चन जो भी आ रहे हैं, तीस पैंतीस क्वेश्चन फटाफट अटेम्प्ट करिए और सबमिट कर दीजिए। हर किसी का डेट शीट भी गिवन है और टाइमली अपने एग्जाम को कंडक्ट करिए। तो होपफुली आपको हेल्प मिला होगा। इसी तरीके से मैं सारे जो भी एग्जाम से रिलेटेड है semester 1 का, तो मैं अब थोड़ा सा एक्टिवली आपको सारी चीज़ें बताता रहूँगा और जो चीज़ें मुझे पता चलेगी उसका बिल्कुल जेन्युइन और बताता रहूँगा। तो होपफुली आपको मिलेगा। Thank you so much. Channel को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करिए दोस्तों में कि कैसे एग्जाम देना है। Thank you so much.